भक्ती में है शक्ती बंधू, शक्ती में संसार है, त्रिलोक में है जिसकी चर्चा उन्ही शिवजी का आज तहवार है जी हाँ, आज सावन शिवरात्री का महा तहवार है, ये शुब दिन हर सावन के महिने की कृष्ण पक्ष चतुर्ती को आती है और इस बार सावन शिवरात्री 30 जुलाई को है शिवरात्री का हिंदुधर में काफी महत्व है वैसे तो हर महीने कृष्ण पक्ष की चतूर्ती को शिवरात्री आती है लेकिन सावन महीने में आने वाली शिवरात्री का विशेश महत्व माना गया है मानिता है कि सावन के महीने में स्वेम भगवान शिव, माता पारवती, गनेश, कार्तिके, नंदी और अपने शिव गनो सहित पूरे महीने प्रीत्वी पर विराजते हैं यही वज़ा है कि सावन शिवरात्री के दिन भगवान भोलेनाथ की विशेश पूजा की जाती है सावन में मंगलवार के दिन मंगला गौरी की पूजा होती है और ये दिन रुद्रावतार हनुमान जी की पूजा के लिए भी समर्पित है ऐसे में मंगलवार के दिन पढ़ने वाली शिवरात्री का महत्व बढ़ गया है सावन शिवरात्री की दिन शिवलिंग का जलाब शेक करना बेहद पुन्यकारी और कल्यानकारी मान जाता है मानिता है कि सावन शिवरात्री की दिन जो भक्त सच्ची मन से शवशंकर की पूजा करते हैं भगवान उनकी सभी मनोकामनाय पूर्ण करते हैं साथ ही इस पावन दिन में ओम नमः शिवाय, शिव चालीसा, शिव पुरान, रुद्राक्ष माला से महा मृत्युन जय मंत्र का जाप करने से भी भगवान शिव बेहद प्रशन होते हैं और सभी का कस्ट दूर करते हैं जो भग्त मासिक शिवरात्री का व्रत करना चाहते हैं, वो सावन के शिवरात्री से इस व्रत की शुरुवात कर सकते हैं, सास्त्रों में बताया गया है कि भगवान शिव जोतर लिंग के रूप में रात के वक्त प्रकट हुए थे, इसलिए शिवरात्री की रात में जागरन क करने का विशेश महत्व बताया गया है अर्थात विदी विधान से पूजा करने पर व्यक्ति लोब और मों से मुक्त हो जाता है और महकाल से उसे मोक्ष की प्राप्ति का आशिरवाद प्राप्त होता है